ये देखिए, एकदम रसीला रस भरा सूजी का परफेक्ट gulab jamun. क्या आप सोच सकते हैं सूजी से इतना रसीला gulab jamun बनेगा? तो चलिए इसे बनाने के लिए बाज़ार से कुछ नहीं लाना होगा, आपके घर में रखे हुए सामान से बनेगा ये सूजी का gulab jamun. इसे खाने के बाद आप बाज़ार के gulab jamun को भी कर देंगे साइड और इसका टेस्ट में आप डूब जाएँगे। चलिए बनाते हैं इसे। ये सूजी का gulab jamun बनाने के लिए देखिए मैंने आधा कप ली हूँ सूजी। ये बड़ा सा कप है कॉफ़ी कप, इसमें मैंने ली हूँ आधा कप सूजी और ये एक कप दूध है। तो ये ध्यान में रखना है आप लोग को जो कि सूजी आधी होनी चाहिए दूध के मात्रा में। अगर सूजी आधा कप है तो दूध मैंने ली हूँ एक कप। और ये कुछ केसर है जो मैंने केसर का धागा डालूँगी इसमें और दो इलायची। और ये फ्राई पैन मैंने गैस पे चढ़ा दी हूँ, उसमें डाली हूँ एक बड़े चम्मच से देसी घी। इसको ज़्यादा गर्म नहीं करना है, इसे सिर्फ पिघला लेना है मीडियम फ्लेम में ही। तो देखिए घी मेरा पिघल गया है, इसमें डालेंगे दूध। तो चलिए इसमें हम अब दूध ऐड करते हैं। एक कप दूध है, देखिए बड़ा कप से। और इसको थोड़ा सा गुनगुना होने तक इसको मिलाना है घी और दूध को। तो देखिए थोड़ा सा उबाल आ गया है, इसमें डाल देना मीडियम फ्लेम में ही सूजी। और सूजी को अच्छी तरह से मिला लेना है, पूरे मिक्स कर देना है ताकि सूजी दूध को पूरी तरह से सोख कर जाए। तो सूजी बहुत तेज़ी से दूध को सोख करता है। तो देखिए कितना तेज़ी से सोख कर गया है। तो इस समय हमको क्या करना है, बहुत ज़्यादा चलाना है, बहुत तेज़ी से चलाना है, बिल्कुल नहीं होता है तो धीरे धीरे करके डालें सूजी इसमें और मिलाते जाएं। तो इस तरह से देखिए मैंने गैस के फ्लेम को बंद करके भी मैं दो मिनट इसको चलाई हूँ। तो इस तरह से ग्लास गैस के फ्लेम बंद करने के बाद इस तरह से चला लेना है। तो बिल्कुल सोख नहीं होने दे, थोड़ा सा गीला रह रहते ही इसको निकाल लेना है आपको सूजी को। देखिए ये हलवा की तरह बन गया है। तो अभी चिपचिपा है पूरे, इतना ज़्यादा सोख नहीं हुआ है। इसको अब हम ठंडा होने के लिए रखेंगे। तो ठंडा होने के लिए इसे फैला के नहीं रखना है, बिल्कुल इसको समेट के रखना है ताकि ये पूरे ड्राई ना हो जाए। चलिए अब बनाते हैं मीठी सी चाशनी। तो क्या किए हैं, गैस के फ्लेम जला के एक सस्पेन चढ़ा दी हूँ चाय वाला। तो बर्तन चाशनी बनाने वाला थोड़ा गहरा होना चाहिए। उसमें डाले हैं हम एक कप बड़े कप से, जिस कप से मैंने सूजी डाली थी, चीनी और, और उसके एक चौथाई कप पानी। तो जब पानी कम डालने से क्या होता है, जल्दी बनता है चाशनी। तो उसमें डाले हैं चार पांच केसर के धागे और एक दो हरी इलायची को छिलके तोड़ के। तो देखिए मेरा चाशनी तैयार हो गया है पाँच मिनट में ही। तो ज़्यादा तार नहीं बनाना है चाशनी को, थोड़ा चिपचिपा हो जाए तेल के तरह तो फिर हो गया चाशनी। तो चलिए इसको हम अब ढक के रखते हैं।
तो उसके बाद क्या करेंगे, हम सूजी को देख लेते हैं। मेरा सूजी ठंडा हुआ है तो ठंडा हो गया है, बिल्कुल गुनगुना सा है, तो उतना ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, तो गुनगुना सा है। इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर ली है, बढ़िया से मिक्स करना है बिल्कुल, और अच्छा से डो बना लेना है सूजी का। तो इस तरह से का एक जैसा कप से आप काट के एक साइज़ में gulab jamun बना ले गोल सा। तो हम एक देखिए चम्मच रखे हैं बड़ा सा, इसी से काट काट के बनाएँगे अभी gulab jamun सूजी से। तो चलिए इस तरह से बना, देखिए काट के एक साइज़ में ले रहे हैं। इसी तरह से बनाते जाना है, बिल्कुल दबाते हुए बनाना। एक दो बार दबा देंगे ना तो अंदर से इसका ना घी बाहर आके पूरे फटेगा नहीं, पूरे अच्छे चिपचिपा सा हो जाएगा आपका गोल गोल gulab jamun. तो चलिए इसको अच्छे से बना लेते हैं, सारे का एक बैच तैयार कर लेते हैं। और जो भी डो बचेगा सूजी का gulab jamun बनाने के लिए, उसको दो बैच के अभी नहीं बना के रखेंगे दूसरे बैच के लिए। पहले इस gulab jamun को हम फ्राई कर लेंगे, उसके बाद बनाएँगे। तब तक क्या करें उसको, मतलब कॉटन वाले कपड़े या नहीं तो प्लास्टिक से आप पॉलीथीन से ढक के रख लें, तो फिर नहीं तो ड्राई हो जाएगा आपका डो। तो चलिए तब तक हम फ्राई पैन चढ़ा लिए हैं, गैस के फ्लेम जला हुआ है, उसमें डाल दिए हम ढाई सौ ग्राम रिफाइन ऑयल। इसमें सरसों वाला तेल बिल्कुल ना डालें, घी डाल सकते हैं आप शुद्ध देसी। और ये रिफाइन, मैंने तो रिफाइन डाली हूँ। तो चलिए इसमें क्या करेंगे, सारे gulab jamun को डाल देते हैं अच्छे से। अभी हम गैस को हाई फ्लेम में रखेंगे दो तीन सेकेंड तक। उसके बाद क्या कर देना है, गैस के फ्लेम को कर देना है पूरे स्लो और लो। तो चलिए इसके बाद क्या करेंगे, हम gulab jamun में एक मिनट तक टच नहीं करेंगे। इससे क्या होगा, gulab jamun आपका फटने लगेगा। बिल्कुल आराम आराम से एक मिनट के बाद इस थोड़ा सा ब्राउन होने के बाद इसको उलट पुलट करें gulab jamun को, ऊपर से ऑयल डालते रहे इसको, इस पे gulab jamun पे। उसके बाद क्या करना है आपको, फिर गैस के फ्लेम को कर देना है स्लो, और स्लो में ही इसको पकाना है बिल्कुल ब्राउन होते हुए। देखिए अभी नहीं पका है, अच्छे से फ्राई हुआ है gulab jamun, और अभी पूरे लाल करके फ्राई करना है। तो अब हो गया है, बिल्कुल ज़्यादा भी नहीं करना है। और देख लीजिए किस टाइप का करना है आपको ब्राउन। तो चलिए ये फ्राई हो चुका है एक बैच तैयार। तो इसको हम चाशनी में डुबो देते हैं तब तक। इस समय आपको ये ध्यान रखना है, चाशनी बिल्कुल गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम रहना चाहिए चाशनी, और gulab jamun बिल्कुल गर्म। अगर बिल्कुल गर्म गुलाब चाशनी में आप gulab jamun डाल देंगे तो आपका gulab jamun सुकड़ जाएगा। तो चलिए इस तरह से डुबो को रख दिए हैं हम। अब दूसरा बैच तैयार करते हैं। तो इसको हम मैंने पॉलीथीन से ढक के रखे थे, देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। इसी तरह से बिल्कुल मेरा फिर से मैंने दूसरा बैच तैयार कर ली हूँ। तो अब इसको भी फ्राई कर लेते हैं बिल्कुल आराम से मीडियम फ्लेम में।
ब्राउन होने तक फ्राई करना है। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। ये बहुत ही रसीला बनेगा, बहुत ही टेस्टी भी बनेगा। तो चलिए तब तक देख लेते हैं। देखिए कितना रस भरा बना है है ना? बिल्कुल रस भरा रसीला। तो देखिए लग रहा है बाज़ार से नहीं लाए हैं, हम घर में बनाए हैं। तो इसी तरह से आप बनाए, बिल्कुल देखिए ज़्यादा सामान भी नहीं लगा है, घर में आराम से बना लिए हैं। तो इस तीज पे ऐसा ही गुलाब जामुन आप अपने घर में तैयार करें, बिल्कुल बढ़िया से। तो देखिए हम आधा घंटा तो ढक के रखे थे, तो देखिए कितना रसीला बना है, एक बार दबाने से लगता है फुट के निकल जाएगा। तो कितना रसीला देखने से लगता है, मन करता है खा लें। तो कितना अच्छा बना है। तो इसी तरह से बनाए एक गुलाब जामुन को। अब हम तोड़ के दिखाते हैं आपको जो कैसा बना है गुलाब जामुन। तो पहले हम क्या करेंगे, इस कंटेनर में रखते हैं गुलाब जामुन। तो एक एक करके बहुत ही अच्छा लगता है, दिखने में भी अच्छा लगे गुलाब जामुन ऐसे रखना चाहिए। तो चलिए इसमें हम डाल देते हैं सारे गुलाब जामुन को। देखिए कितना अच्छा बना है, बहुत ही लजीज बना है। एक बार इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। अब तोड़ के दिखाते हैं आपको एक गुलाब जामुन, बिल्कुल बढ़िया बना है। देखिए अंदर तक जाके रस भर गया है, बिल्कुल बढ़िया बना है, सॉफ्ट है, पूरे बिल्कुल सॉफ्ट है। तो चलिए बढ़िया बना है गुलाब जामुन। अगर आपको पसंद आया मेरा रेसिपी तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, और अगर चैनल में नए हैं आप तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और अपने फैमिली नंबर को जितने भी दोस्त हैं सबको शेयर कर दीजिएगा वीडियो। गुलाब जामुन बना खाइए।